नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। भिखारी की तरह तो बहुत जी लिए, लेकिन अब 1 नवंबर से राजा की तरह जिंदगी बिताएंगे सिर्फ छह राशि के लोग। दोस्तों, हिंदू धर्म में एकादशी को बेहद ही पवित्र माना गया है। जी हाँ, कहते हैं कि एकादशी का व्रत सभी व्रतों में सबसे कठिन होता है, लेकिन एकादशी के व्रत जितना फल किसी भी और व्रत में नहीं है। मान्यता है कि एकादशी के व्रत रखने से व्यक्ति को उसके सभी पापों से मुक्ति मिलती है। इस जन्म में सुख भोग कर मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। हर महीने में दो एकादशी पड़ती है और सभी एकादशी का महत्व अलग होता है, लेकिन इन सभी एकादशी में कार्तिक मास में पड़ने वाली एकादशी का महत्व सबसे ज़्यादा होता है। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को रमा एकादशी के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों, इस बार ये एकादशी 1 नवंबर यानी आज के दिन पड़ रही है। दोस्तों, यह तिथि सबसे खास रहने वाली है। दोस्तों, कहते हैं कि एकादशी का व्रत भगवान विष्णु जी को समर्पित होती है। जी हाँ, भगवान विष्णु जी इस दिन प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं और इस दिन भगवान विष्णु जी की विधि विधान से पूजा भी की जाती है और साथ ही माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि कार्तिक मास में पड़ने वाली एकादशी को रमा एकादशी साथ साथ रंभा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। जी हाँ, इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की पूजा का विधान है। कहते हैं कि इस दिन माता लक्ष्मी जी का रमा स्वरूप की पूजा की जाती है। रमा एकादशी व्रत करने से घर में धन धान की कमी कभी नहीं होती है और माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही भगवान विष्णु जी की कृपा सदैव प्राप्त होती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी की शुरुआत 31 अक्टूबर को ही हो चुकी है और यह आज 1 नवंबर को दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट तक यह तिथि यानी रमा एकादशी रहेगी। रमा एकादशी का व्रत 1 नवंबर को रखा जाएगा और द्वादशी के सूर्योदय के बाद ही व्रत का पारण भी किया जाएगा। मान्यता है कि रमा एकादशी के दिन व्रत करने से सुख समृद्धि और शांति की प्राप्ति होती है। इस दिन विधिवत पूजा करने से धन से जुड़ी समस्याएं और कर्ज आदि से मुक्ति मिलती मिलने की मान्यता है। इस दिन माँ लक्ष्मी जी के रमा स्वरूप की पूजा भी की जाती है और एकादशी का नाम माता लक्ष्मी जी के नाम पर भी रखा गया है।
जी हाँ, इस एकादशी का नाम इसीलिए माता के लक्ष्मी जी के नाम यानी रमा स्वरूप को बताया गया है। इस दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद घर के मंदिर में ही एक दीपक प्रज्वलित जरूर करें। इसके बाद भगवान विष्णु का गंगा जल से अभिषेक करें और पुष्प, पीले पुष्प अर्पित करें, पीले फल अर्पित करें, पीले वस्त्र अर्पित करें और तुलसी दल जरूर अर्पित करें। दोस्तों, इस दिन भगवान विष्णु जी को भोग लगाकर आप बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि तुलसी का भोग लगाना अत्यंत जरूरी रहता है। इस दिन तुलसी का भोग जरूर लगाएं भगवान विष्णु जी को, साथ ही माता लक्ष्मी जी की भी पूजा जरूर करें। दोस्तों, खास बात यह है कि यह एकादशी आज एक नवंबर यानी कि आज के दिन पड़ रही है। दोस्तों, सोमवार का भी दिन है आज के दिन, जैसा कि आप जानते हैं कि भगवान भोलेनाथ का दिन कहलाता है। और दोस्तों, सोमवार के दिन पड़ने के कारण ही इस सोमवारी एकादशी भी इसे कहा जा सकता है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ आपको हम बता दें कि इस दिन भोग विलास के कारण ग्रह माने जाने वाले शुक्र ग्रह का भी अपना राशि परिवर्तन करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि शुक्रदेव इन दिन धनु राशि में प्रवेश करने वाले हैं। ऐसे में दोस्तों, सोमवार का दिन कार्तिक मास की पहली एकादशी का पड़ना और शुक्र देव का राशि परिवर्तन इस दिन को और भी ज़्यादा खास बना रहा है। और दोस्तों, ये सारे ही संयोग एक बड़ा महासंयोग बना रहे हैं, जो कि कुछ विशेष राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा शुभ और फलकारी रहने वाला है। खासकर छह राशियां ऐसी हैं जिनकी किस्मत चमकने वाली है। तो आखिर यह राशियां कौन सी हैं, इन्हें क्या लाभ देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि इन राशि वाले लोगों के लिए ग्रह नक्षत्र और मुहूर्त की स्थिति कुछ इस प्रकार बदल रही है, कुछ इस प्रकार चेंज हो रही है कि यह समय आपके जीवन के बदलाव का मुख्य कारण बनेगा। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि जो सबसे पहली राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों बता दें कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि से अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। आज एक नवंबर से अब आप राजा जैसी जिंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। अब आप अपने घर के सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे। धन से जुड़ा मामला आपका सॉल्व होगा। किसी भी प्रकार की कोई समस्याएं चल रही थी तो वो समस्याएं अब आपकी सॉल्व होती नजर आएगी। साथ ही साथ महत्वपूर्ण कोई डील फाइनल हो सकती है और अचानक धन की लाभ की प्राप्ति हो सकती है। अगली राशि यानी जो दूसरी राशि आती है वह दोस्तों बता दें सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने वाली है, क्योंकि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। जी हाँ, आज एक नवंबर से राजा जैसे जिंदगी जीने का अवसर मिलेगा। अपने घर के अनेकों प्रकार के सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे। नई गाड़ी वाहन का खरीदारी कर सकते हैं। नए गाड़ी वाहन के अलावा आप कुछ ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ों को ला सकते हैं जो आपके घर की ज़रूरतों को भरपाई कर सकेगा। और दोस्तों, इतना ही नहीं, बता दें कि नए बिजनेस व्यापार का स्टार्टअप करेंगे, वैवाहिक जीवन आपका शानदार रहेगा। अगली यानी जो तीसरी राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दें मकर राशि। मकर राशि के जातकों अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की असीम कृपा दृष्टि आपके घर में रहेगी। जी हाँ, इसीलिए तो कहा है दोस्तों कि भिखारी की तरह तो बहुत जी लिए, लेकिन अब आज एक नवंबर से राजा की तरह जिंदगी बिताएंगे सिर्फ छह राशि के लोग, उनमें से एक राशि आपकी भी शामिल है। मकर राशि के जातकों नए कार्य की शुरुआत करेंगे तो सफलताएं शत प्रतिशत मिलती नजर आएगी। साथ ही लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार दे सकते हैं। विदेश की यात्राएं हो सकते हैं। विदेशी कंपनियों से ऑफर आ सकता है। अगली यानी जो अब चौथी राशि आती है दोस्तों बता दें वो है मीन राशि। मीन राशि के जातकों अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। भाग्य का साथ मिलना तय है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आज एक नवंबर से आपकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा। घर परिवार में खुशियों का वातावरण मिलेगा। घर में एक अच्छे वातावरण का माहौल देखने को मिलेगा। संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। साथ ही मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। करियर में कोई उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग बनेंगे। बड़ी नौकरी लगने की संभावना बनी हुई है। बड़े अधिकारियों से तालमेल अच्छे रहेंगे। साथ ही बिजनेस व्यापार में आय में वृद्धि देखने को मिलेगी। बैंक के क्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल हो, लोन मंजूर हो सकता है। अब अगली यानी जो पांचवी राशि आती है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने वाली है। अब आप तेजी से मुनाफा कमाते हुए आगे बढ़ते नजर आएंगे। जो भी कुछ परेशानियां थी, जो भी कुछ दिक्कतें थी आपके जीवन में, वो अब सॉल्व होने वाली है। साथ ही खुशहाल जीवन जीने का अच्छा मौका मिलने वाला है। अगर अभी तक किसी प्रकार कोई समस्याएं चल रही थी तो वो समस्याएं अब आपकी दूर होने वाली है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा से अब आप दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते नजर आएंगे। अगली यानी जो छठवीं जो राशि है दोस्तों वो है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों बता दें कि आज एक नवंबर को एक नवंबर से राजा जैसे ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा, क्योंकि आज एक नवंबर को रमा एकादशी महापर्व है, जो कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के लिए बहुत ही प्रिय दिन माना जाता है। दोस्तों बता दें कि इस दिन किसी भी कार्य की शुरुआत करेंगे शत प्रतिशत आपको सफलताएं मिलेंगे। विदेश की यात्राएं कर सकते हैं। किसी खास कंपटीशन की तैयारी करें तो लाभ होगा। स्वास्थ्य आपका अति उत्तम रहने वाला है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं खत्म होंगी। जमीन प्रॉपर्टी का मौका खरीदने का मौका मिलेगा। जमीन प्रॉपर्टी का सौदा करेंगे तो वहीं कोई महत्वपूर्ण बिजनेस व्यापार में डील फाइनल होगी, जिससे आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में सुधार होगा। साथ ही इसमें दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। माता पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। घर परिवार के लिए कुछ महत्वपूर्ण आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है। वहीं धर्म कर्म के कार्य होंगे। धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। घर में सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। दोस्तों आज एक नवंबर से राजा की तरह जिंदगी ये छह राशि वाले लोग बिताएंगे। जी हाँ, इसलिए कमेंट में जरूर लिखेगा जय माता दी। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ लक्ष्मी।